So good morning guys, welcome back to another vlog और आज का vlog तो काफी जादा amazing होगा Reason आपको thumbnail देखके समझ में आ गया होगा महिंद्रा XUV7OO की booking की करवादी थी हमने जब गाड़ी लोंच होई थी और आते आते तकरीबन 6-7 महीन होगे हमें बेट करते और finally वो दिन आ गया है जब हमें गाड़ी की booking मिलेगी बीच में मैंने last vlog में भी बताया थे जब हम गूम के आये थे हमारा पहले plan था कि XUV पहले आ जाती है उसके बाद गूमने जाएंगे बट वो plan भी cancel होगा है कुछ paperwork का issue था बट finally almost हर काम हो चुका है और गाड़ी में जो accessories लगनी थी आज कल पता होगा अपने company ने एक नया system चला रखा है कि मतलब कुछ amount company लग देती है कि उस amount के accessories लगवा लो वो भी हमने लगवा लिया है तो वहाँ पे जाके PDI inspection वगएर सब कुछ होगा गाड़ी का तो उससे पहले मैं आपको बता दूँ गाड़ी की डिलिवरी है लाजपत नगर से और अभी मैं हूँ सितारा ढाबा कुरुक शेतर पे और टाइम देखिया आप सेड़े 11 का टाइम होच चुका है तो बस बिना किसी देरी किए अभी निकलते हैं गाड़ी लेने के लिए क्यूकि काफी जादे लेट होगे हैं तो यार तीन गंटे की काफी लंबी ड्राइब के बाद फाइनली हम आ गए हमां इंद्रा के शोरूम में और आइधिंक हमारी गाड़ी यहीं कहीं बाहर खड़ी होनी चाहिए तो यही हमारी गाड़ी अब भी बारिश आगी थी तो गाड़ी की साफ सफाई फाइनल टचीज दे रहे हैं बाद में पूरा ओवर्वी देने गाड़ी का और अभी तो थोड़ा सा इंटीर दिखा दो मेरे को यह जीट सबसे अच्छी लगी इसका भी मैं बाद में रीजन बताऊंगा क्यों टेल गेट थोड़ा हलका है और अभी बात कर रहे हैं अंदर स्कॉर्पियो की टेस्ट ड्राइव लेगे आएंगे तो अभी हम पीडे इंस्पेक्शन कर रहे थे एक स्क्रेच तो हमें यह दिखी है और एक जो रूफ रेल है रूफ रेल यहां से निकली हुई है तो अभी हमने इनको बोला है यह चीज़े देखेंगे और एक शायद ब पैसे तो उसकी तारीफ करनी चाहिए पर मैं यह कह रहा हूं एक्स यूवी से भी 10 गुना जादा बैटर फीचर वाइज और हर चीज़ वाइज स्कॉर्पिय होने वाली है उसके लिए मैं अलग से वीडियो डालूंगा इस वीडियो में नहीं डालता हूं तो एक दो दिन म वगेरा का काम बस एक दो जगे साइन करने और बाकी रहते हैं और बाहर से बिलकुल नीट एंड क्लीन कर दिया है एक यह चोटा सा काम था यहां का इस पे इन्होंने अभी तो प्लेट से ढख दिया है बट यह काम हलका सा लूज है यह कह रहा है नेक्स सर्विस में होगा औ और बाकी तो A to Z चीज बिलकुल नीट एंड क्लीन हो गई है देखिए अंदर से जैसे आज सीट कवर का काम होगा उसके बाद मैं कल अच्छे से अंदर की वीडियो बनाऊंगा अभी तो आप देख लीजिए और देखिए लाइट सोन होने के बाद फ्रेंट प्रोफाइल स कुछ ऐसी लगती है और यह गाड़ी की साइट प्रोफाइल है मुझे इस कार के सबसे अमेजिंग दो फीचर एक तो यह लगा गेट खोलने के लिए और एक यह चीज इस चीज के काफी फाइदे भी है और नुकसान भी है उसके बारे में बाद में बात करेंगे और अंदर से जो इंडिकेटर की वोईस वगेरा है देखिए वो भी हम कस्टमाइज कर सकते हैं तो इस गाड़ी के सबसे प्लस पॉइंट है कि हर चीज में कस्टमाइज़ेशन हो सकती है बेशक हम इन डाइल्स की बात करें या अंदर की साउंड की बात करें और स्पेस भी काफी अच अच्छे अंदर से एक फुल रिव्यू तब आएगा और यह देखिया वाइट में स्कोर्पियों कितनी प्यारी लग रही है इस गाड़ी पर दिल आ गया है और इसकी हमने स्कोर्पियों की एट टुकाट कर दिया है बस जिस दिन बुकिंग ओपन होगी हम उस दिन बुकिं लग चुकिया यह है टेंप्रेरी नंबर और अभी गाड़ी को वहां लगा के डिलिवरी लेनी है फ्री एंड फाइनल डिलिवरी होते ही फिर सिदा जाएंगे करोल बाग हमारा काम तो 6 बचे तक जाना और 7 बच चुके हैं पूरा एक गंटाले ठम अल्रेडी हो चुके हैं कर दो आगे तो तो फाइनली फ्रस्ट पहली बार हम गाड़ी में बैठिया है उर गाड़ी को चला रहे हैं अभी तो सबसे पहले जैसे ये पर शोरूम था पीछ अभी तो सबसे पहले तेल बरवाना इसमें तेल कितना कम है J prakt ब्लिंक हो रही है तो यहीं पर सबसे पहले फ्यूल स्टेशन बता रहा है पास में तो सबसे पहले फ्यूल कराना है और गाड़ी काफी जाधा स्मूथ है बट अभी भी मैं कंपेरिजन अगर करूं स्कोर्पियो भी आज ही चलाई तो I think स्कोर्पियो थोड़ी सी जाधा पेट्रोल वाली चलाई थी बट अगेन नई गाड़ी है और सबसे पहले तो फ्यूल का देखते हैं और काफी स्मूथ चल रही है और दिल्ली का ट्रैफिक तो आप लोगो वह पताई है अभी हमें लाजपत नगर में और यहां से पेट्रोल डलवा के हमें जाना है पर और अभी टैंक फुल करवाते हैं क्योंकि फर्स टाइम कार का तो हमेशा टैंक फुल ही होना चाहिए और बस थैंक फुली कि टाइमली सब कुछ हो जाए क्योंकि सोनीपत तक पोचने में भी एक से डेट गंटा लगेगा और सेवन थर्टी हो चुके हैं और दिल्ली में इस टाइम पर इतना जाधा ट्राइफिक है हर जगर हर लाइट पर काफी जाधा टाइम लग रहा है तो वैसे तो करूल वाग इतना दूर नहीं है यहां से बट हम फिर भी एक गंटा लेकर चल रहे हैं और आज काम कराना इसलिए जरूरी है तो कि अगर आज काम नहीं करव पर होंगे ठीक है दूसरा यह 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 जो पूरा एरिया इस पे लैदर लगेगा तीसरा यह पूरा हैंडल का काम होगा हैंडल पर लैदर लगेगा और हैंडल तो बहुत ही जादा स्मूथ है तो अब बारी शुरू हो चुके है संट रूफ में से अच्छे से दिख रही है और अभी हम आगया करोलवाग में जय उटो काफी फेमस शोप है कोई भी आफ्टर मार्केट काम करवाना और खासकर एक्सुवी का अभी हमारे साइड में ही एक एक्सुवी का काम चल रहा है लाइट ब्लू कलर का तो गाड़ी को वहाँ पे खड़ा कर लिया है और जो भी बहिया काम करेंगे उसमें या तो रात हो जाएगी रात के मतलब बारा एक तो बजी जाएंगे क्योंकि सीट कवर का काफी लंबा काम है और अगर रात नहीं होती है तो सुबह हम मतलब होटल भी ले सकते हैं तो काफी जाजा फेमस है और उसके लिए अलगसे वीडियो होगी तो बस इस वीडियो कर से इसना ही और जब सारा काम हो जाएगा सुबह मैं आपको अलगसे दिखाऊंगा पूरी वीडियो में क्या हुआ है कैसे है मतलब आने वाले गोतिंग लोग कार से रिलेटेड होने वाल का और तो बस आने वाले दोतिंग व्लोग का वेट करना हो बाएगा